Audio Jungle.
नमस्कार, मैं हूँ मनीषा, vaish vyapar न्यूज़ में आपका स्वागत है। नजर डालते हैं व्यापार से जुड़ी कुछ खास खबरों की ओर। एक अप्रैल से लागू होने की संभावना से नई व्यवस्था में कुछ आवश्यक सेवाओं को भी टैक्स छूट मिल सकती है। साथ ही जीएसटी रेट स्ट्रक्चर तय होने के बाद राज्यों और केंद्र सरकारों के अधिकारी छूट वाले आइटम्स की लिस्ट तैयार करेंगे। वहीं एक सरकारी अधिकारी के मुताबिक केंद्र सरकार ने सभी राज्यों को आदेश दिया है कि तय सीमा तक छूट वाली लिस्ट की छटाई करें। दिवाली से पहले 32 लाख से ज्यादा डेबिट कार्ड में सेंधमारी की घटना ने बैंकों से लेकर आम लोगों की नींद उड़ा रखी है। डेटा में ये सेंध कुछ एटीएम प्रणालियों में साइबर मालवेयर हमले के रूप में हुई। साथ ही जांच कर रही सरकारी एजेंसियों का कहना है कि हैक किए गए ये डेबिट कार्ड चीन और अमेरिका में इस्तेमाल किए गए हैं। चंडीगढ़ में पटाखों की बिक्री पर अभी भी विवाद बना हुआ है। डीसी अजीत बालाजी जोशी के फैसले से व्यापारियों की मुश्किलें बढ़ी हुई है। शहर के व्यापारी डीसी से फैसला वापस लेने के लगातार मांग कर रहे हैं, लेकिन फिलहाल उन्हें कोई राहत नहीं मिली। दरअसल डीसी ने ऑर्डर जारी किए हैं कि इस बार शहर की मार्केटों में पटाखों की बिक्री नहीं होगी। तिरुपति वेंकटेश्वर मंदिर पैंतीस हजार किलो विदेशी सिक्कों को भारतीय मुद्रा से बदलेगा। ये वे सिक्के हैं जिन्हें पिछले कुछ वर्षों में विदेश से आने वाले भक्तों ने मंदिर में चढ़ाया है। मंदिर का प्रबंधन देखने वाले ट्रस्ट के कार्यकारी अधिकारी डी संभा शिव राव के मुताबिक दुनिया भर से आने वाले भक्त मंदिर की हुंडी में सिक्के डालते हैं। पान बहार के विज्ञापन में नजर आ रहे हॉलीवुड के दिग्गज अभिनेता पियर्स ब्रॉसनन भारत में अपनी छवि खराब होता देख बेहद दुखी है। ब्रॉसनन ने अपनी सफाई में कहा कि उन्हें नहीं बताया गया था कि पान बहार में कैंसर जैसी बीमारी पैदा करने वाले कोई भी तत्व मौजूद है। जेम्स बॉन्ड नाम से मशहूर अभिनेता ने कंपनी के सभी प्रोडक्ट से तस्वीर हटाने की मांग की है। तमिलनाडु के शिवकाशी में एक पटाखा फैक्ट्री में आग लगने से नौ लोगों की मौत हो गई, जबकि कई लोग गंभीर रूप से घायल हो गए। फैक्ट्री में आग उस समय लगी जब पटाखों को एक जगह से दूसरी जगह ले जाया जा रहा था। भारत में कट्टरता फैलाने वाले इस्लामिक स्टेट जैसे आतंकवादी संगठनों द्वारा भारतीय युवाओं की भर्ती की खबरों से चिंतित गृह मंत्रालय ने साइबर और सोशल मीडिया के लिए पूर्व आईपीएस अधिकारी अशोक प्रसाद को सलाहकार के रूप में किया नियुक्त। बिहार के गया जिले में बैंक कर्मियों ने लोन रिकवरी के लिए गांधीगिरी का रास्ता अपनाया है। ऋण लिए हुए कर्जदारों को नोटिस से लेकर लीगल नोटिस भेजकर थक चुके बैंक कर्मी अब गांधीगिरी करने लगे हैं। बैंक कर्मी अब ऋण की वसूली के लिए कर्जदारों के घर के बाहर धरने पर बैठकर ऋण का भुगतान करने की गुहार लगा रहे हैं। फोर्ब्स ने देश के सौ अरबपतियों की प्रॉपर्टी का कंपैरिजन अलग-अलग देशों की जीडीपी से की है। इसके मुताबिक मुकेश अंबानी लगातार नौवें साल देश के सबसे अमीर शख्स रहे हैं। उनकी कुल प्रॉपर्टी बाईस दशमलव सात अरब डॉलर यानी डेढ़ लाख करोड़ रुपए से ज्यादा बताई गई है, जो एस्टोनियन की जीडीपी के बराबर और छियासी देशों की जीडीपी से ज्यादा है। झारखंड के पूर्व मंत्री सह इंटक के महामंत्री राजेंद्र प्रसाद सिंह ने कहा कि जेबीसीसीआई 10 का गठन हो चुका है। गठन को लेकर कोई संशय नहीं है। कुछ लोग अनर्गल प्रलाप कर कोयला मजदूरों को भय में रखना चाह रहे हैं। साथ ही अधिसूचना जारी होने के बाद कोर्ट ने इस पर स्टे लगा दिया है। मेरे साथ खबरों में फिलहाल इतना ही। बाकी खबरों के लिए देखते रहिए vaish vyapar न्यूज़।
Audio Jungle.